हाई कोट मा सुनावनी दर्मियान राष्टरिय तपास एजनसी एनाई ये आत्तंकी अने जेके एलेफ ना नेता यासिन मलिक ने मौत नी सजा आपपानी मांगनी करी छे जो मामले कोटे यासिन मलिक ने नवाटिस इश्यू करी छे आरजी पर आगा मी सुनावनी 9 ओगस्त हातедь धर्वा माहवशे काश्मिन भागला बाधी नेता यासिन मलिक ने फासिनी सजा नी मांगनी करती NIA नी अरजी पर दिलही हाईकोट मा सुनावनी धेई हाती आ अरजीने लईने हाईकोट यासिन मलिक ने 9 अगस्ट सुधी मां हाजर थवा जणाविव छे हाल मां यासिन तीहार जेल मां आजिवन कैदनी सजा कापी रहों छे तेने विरुद ज एन आई ए द्वारा फांसिनी मांगनी धरी छे हाईकोटे यासिन मलिक नू कबुल नामू अने चाशित नी कौपी मंगावी छे 2022 मां NIA कोटे UAPA अने देश विरुद युद्ध छेडवाना आरोप मां यासिन ने आजिवन कैदनी सजा फटकारी हती अकेस मां यासिने पोतानो गुनो पन कबुल करयो हतो NIA तरफ थी कोट मां उपस्थीत रहेला सॉलिसीटर जनरल तुशार महताय कहुंके जो कोई गुनेगार पोतानो दो शस्विकार करी लैशे तो पची तेने मात्र आजिवन कैदनी सजा मडशे मुरुत्यू दंड नहीं आउन न करू तेन्यायनी निश्वरता गणा शे काणके IPC नी कलम 121 मा भारत सरकार ने विरो दयूद चिडवा माटे मौतनी सजानी जोगवाय छे जिया कोई सतत सशस्तर विद्रो सेना ना लोकोनी हत्या अने उत्तर अधिकारी नी तरफेण करी रहिव होई तो ते क्यारे इरेरेस्ट आप दर रेर केस ना होई शके भागलाबादी यासिन मलिक ने एन आई एनी कोटे टेरर फंडिंग केस मा आजिवन कैदनी सजा पड़कारी हती यासिन ने घणी का लमोहेटर सजा संभड़ावाई छे यासिन उपर पाकिस्तानना समर्थन थी काश्मीर मा आतंकवादी हुबला माटे फंडिंग अने आतंकवादियोंने हत्यार उपलब्द करावानो केस नोंधायलो हतो